Hi friends, welcome back to Galaxy photo store. आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि light painting कैसे करते हैं। Light painting का मतलब है पेंटिंग यूजिंग लाइट्स। इसमें आपको एक डीएसएलआर कैमरा या मिररलेस कैमरा की रिक्वायरमेंट होगी, या फिर आपका ऐसा फ़ोन होना चाहिए जिसमें आपके पास shutter का पूरा कंट्रोल हो, जिसमें आप लॉन्ग exposure शूट कर सके। तो light painting करने के लिए आपको डार्क एनवायरनमेंट चाहिए होता है एक, और उसके बाद फिर जैसे ही आप अपने shutter को खोलेंगे ज़्यादा देर के लिए, तो जो भी आप लाइट कैमरे के आगे हिलाएंगे, जिस पैटर्न में भी हिलाएंगे, तो वो एक पेंटिंग की तरह उससे एक डिज़ाइन बन जाता है। तो इसके लिए आपको नॉर्मली लोग यूज़ करते हैं, आपकी या तो tube light यूज़ कर सकते हो आप पतली, या कोई छोटी एलईडी जो कलरफुल हो, या फिर आप digitek की लाइट्स जैसे rgb light आती है, rgb light से कर सकते हो, योंगनू की stick light से कर सकते हो, godox की stick light, L C five hundred, तो बहुत सारे ऑप्शन हैं जिससे आप ये कर सकते हो। और आज हमने भी कुछ ट्राई किए हैं फ़ोटोज़, वो आपको एंड में दिखाएंगे वीडियो के। पहले आपको प्रोसेस बताते हैं कि करना कैसे होता है। हमारे पास निकॉन का कैमरा है, तो हम उस पर आपको दिखाते हैं कि क्या क्या सेटिंग इसमें रखनी होती है और आपको क्या क्या इक्विपमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। तो अगर आपको कैमरे से करना है तो उसके लिए आपको तीन चीज़ें रिक्वायरमेंट होगी। एक तो कैमरा मेन है विद लेंस, और साथ में एक tripod जिस पे ये माउंट होगा। हैंडहेल्ड हो नहीं सकता क्योंकि हैंडहेल्ड में लॉन्ग exposure में शेक आ जाता है। और एक shutter केबल, क्योंकि नॉर्मली आप लॉन्ग exposure में जैसे ही shutter को दबाएंगे तब भी कई बार कैमरा हिल जाता है, तो केबल से कैमरा बिल्कुल हिलता नहीं है। तो अब दिखाते हैं कि कैमरे की आपको सेटिंग क्या रखनी है। और इसके लिए अगर आपको सब्जेक्ट को भी बीच में लाना है फ़ोटो के अंदर, तो एक फ़्लैश की भी ज़रूरत पड़ेगी जिससे सब्जेक्ट को आप लिट कर सकते हो। अगर आपका सब्जेक्ट नहीं है तो फिर तो आप सिर्फ अपना इन आइटम से ही काम चला लोगे, क्योंकि बैकग्राउंड में आपकी सिर्फ लाइट दिखेगी जिससे आप पेंट कर रहे हो। और जब अगर सब्जेक्ट होगा तो फिर उसके ऊपर एंड में आपको फ्लैश मारनी पड़ेगी। तो कैमरे की सेटिंग मैं आपको दिखाता हूँ। ये निकॉन का कैमरा है डी फिफ्टी थ्री हंड्रेड। तो कैमरे को आपको मैनुअल मोड पे लाना है। मैनुअल मोड पे लाने के बाद क्योंकि आपको अंधेरा करना है तो आप आ, सबसे पहले तो अपना अपर्चर को मैक्सिमम कर दो। मैक्सिमम अपर्चर जैसे हर कैमरे का अलग अलग होता है। इस कैमरे का जैसे हम देखते हैं इसका मैक्सिमम एफ ट्वेंटी टू तक जाता है, एफ ट्वेंटी नाइन तक। तो जितना मैक्सिमम अपर्चर है कर दो ताकि डार्क हो जाए। और आई एस ओ को मिनिमम आपने करना है, जैसे आई एस ओ हंड्रेड है, आई एस ओ फिफ्टी जितना आपका जाता है वो कर दो। और फिर जो shutter है, shutter को आप कर दो बल्ब मोड पे। बल्ब मोड पे जाने के लिए आपको बस इस shutter वाली इस चीज़ को घुमाते रहना है। सबसे एंड में आपका जैसे सेकेंड्स में आ रहा है पहले, सबसे एंड में आपका बल्ब आएगा।
बल्ब बल्ब के अंदर आपका ये होगा कि जब तक आप शटर shutter रिमोट जैसे मैंने साइड में लगा दिया, जब तक आप shutter रिमोट को लॉक रखेंगे तब तक आपका camera shutter खुला रहेगा और उतना exposure आपको मिल जाएगा। तो इसमें आप आराम से पेंटिंग कर सकते हैं कैमरे के आगे जाके। जैसे मैं आपको एक बार डेमो दिखाता हूँ, अभी तो क्योंकि रोशनी बहुत है तो ओवर exposure आएगा, अंधेरे में अच्छा आता है, जो मैं आपको फ़ोटोज़ में एंड में दिखाऊंगा। इसमें जैसे मैंने कर दिया, अभी एक बार ये दबा के छोड़ दिया तो अपना shutter चालू हो गया। और इतनी देर में आप आगे कुछ भी आप इफ़ेक्ट्स कर सकते हैं अपनी RGB light से। और फिर उसके बाद जैसे ही आप इसको वापस करेंगे तब आपका रिलीज़ हो जाएगा shutter. ये देखिए, तो अभी तो लॉन्ग exposure से इसका ये आया है। अगर हम इसके अंदर लाइट डालेंगे तो लाइट का भी डिज़ाइन बन जाएगा। वो फ़ोटोज़ और टाइम आप अपने साथ, क्योंकि अंधेरे में आपको टाइम काफ़ी मिल जाएगा। अप्रॉक्सीमेटली एक मिनट तक भी आप खोल सकते हैं shutter, और तीस चालीस सेकंड, एक मिनट, जो भी आपको टाइम चाहिए वो आपको टाइम मिल जाएगा, उसमें आप कर सकते हैं। और इस वीडियो के एंड में मैं आपको फ़ोटोज़ दिखाता हूँ कि क्या रिज़ल्ट आता है। परफेक्ट फ़ोटोज़ नहीं है क्योंकि हमारा भी फर्स्ट अटैम्प्ट था। बाकी अगर आपके पास खुली जगह हो और टाइम हो और अटैम्प्ट करेंगे तो आपको एक अच्छी फ़ोटो मिल सकती है आराम से। करना कुछ नहीं है, बस आपको बल्ब पे इसको जाके और RGB light ऐसे कोई भी लेनी है, जैसे digitek की लाइट है, इसको आप ले जाओ कैमरा के आगे और ऑन करके इसके आगे कुछ ऐसे हिला दो, और हिलाने से वो आपके आगे डिज़ाइन बन जाते हैं कैमरा के। यही कॉन्सेप्ट है इसका। चलिए तो एक बार ट्राई करते हैं इसको digitek की RGB light से। इसको मैंने पैटर्न पे डाला हुआ है पुलिस वाले, और यहाँ पे exposure खोलते हैं। ये देखेंगे आप कि एक पैटर्न्स क्रिएट हो गए। अब ये अभी यहाँ पे ऑलरेडी थोड़ी सी लाइट है तो इसलिए हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, हमें फटाफट करना पड़ेगा। जब पूरा डार्क होगा तो हमारे को और टाइम मिलेगा, हम और ज़्यादा अच्छे डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं इसके अंदर। तो अब मैं आपको एंड में फ़ोटो शेयर करता हूँ जो हमने अंधेरे में ट्राई करी थी, जिससे आपको आइडिया लगेगा कि क्या क्या क्रिएट हो सकता है। तो ये था आज का छोटा सा video about light painting. Thank you for watching and please subscribe to our channel. Bye.